राजस्थान में चुनाव काफी नजदीक है। इसी बीच कोटा उत्तर विधानसभा में कांटे का मुकाबला होने की बात कही जा रही है। दोनों ही पक्ष यानी बीजेपी कांग्रेस यहां अपनी पूरी ताकत झोंक रहे हैं। इसी बीच आरसीए अध्यक्ष और सीएम Ashok Gehlot के बेटे Vaibhav Gehlot और यूडीएच मंत्री Shanti Dhariwal विधानसभा क्षेत्र कोटा उत्तर में कार्यकर्ताओं की बैठक में शामिल हुए। महर्षि दधीच भवन में आयोजित बैठक में Vaibhav Gehlot ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि कोटा देश के चुनिंदा शहरों में शामिल है। Vaibhav Gehlot ने कहा कि यूडीएच मंत्री Shanti Dhariwal ने कोटा में जिस विजन के साथ विकास करवाया है उसके चर्चे पूरे देश भर में हो रहे हैं। Vaibhav Gehlot ने कहा कि यहाँ की सड़कें, पर्यटन विकास के महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट और जन सुविधाओं के लिए कराए गए विकास कार्यों से शहर का स्वरूप बदल गया है। आमजन को सभी सुविधाओं का लाभ मिल रहा है। उन्होंने कहा कि राजस्थान सरकार की कल्याणकारी योजनाएं महंगाई से राहत प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। उन्होंने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि जो सात गारंटी योजनाएं कांग्रेस सरकार देने जा रही है उसके बारे में आप लोग जनता के बीच जाकर बताएं। वहीं मंत्री Shanti Dhariwal ने भी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कोटा के विकास के बारे में चर्चा की और साथ-साथ सरकार की कल्याणकारी योजनाओं से मिल रहे लाभ के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है। निजी बिजली कंपनी को लेकर मंत्री Shanti Dhariwal ने एक बार फिर भाजपा पर हमला बोला। मंत्री Shanti Dhariwal ने कहा कि कोटा में बिजली कंपनी को बीजेपी की सरकार लेकर आई और स्थानीय विधायकों ने कंपनी को स्थापित करने में पूरी मदद की। अब हम जब सरकार में आए तो हमने कंपनी के काले कारनामों को उजागर किया है। नगर निगम और यूटीआई के लाखों रुपए के बिल कंपनी द्वारा जारी किए जा रहे थे। इसके बाद जांच करवाई गई तो पाया गया कि कंपनी ने एक ही स्थान पर दो-दो मीटर बिजली लगा रखे हैं, यानी एक ही स्थान पर दो-दो मीटर लगा रखे हैं बिजली के। बैठक के दौरान कार्यकर्ताओं और नदी पार क्षेत्र के लोगों को संबोधित करते हुए मंत्री धारीवाल ने Paper Leak मामले पर भी भाजपा पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार ने Paper Leak करने वाले आरोपियों को सलाखों के पीछे डाल दिया है। उन्होंने कहा कांग्रेस सरकार ने Paper Leak मामले को गंभीरता से लेकर 226 लोगों को जेल भेजा है, जबकि बीजेपी के राज में सेना की परीक्षा तक के Paper Leak हो गए, लेकिन कोई, कोई कार्रवाई नहीं की गई। आ-, आपको बता दें कि राजस्थान में नेता या राजनीतिक पार्टी अपने विपक्षियों पर हमला इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि राजस्थान में 25 नवंबर को चुनाव होने हैं और नतीजे 3 दिसंबर को आने वाले हैं, इसलिए पॉलिटिकल पार्टी एक दूसरे पर हमला बोल रही है। खैर, राजस्थान से जुड़ी पल पल की खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल Bharat Express Rajasthan और इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। नमस्कार।